नमस्ते जी स्वागत है आपका अपने चैनल फैंसीड जैनर सूट एंडरेस के अंदर और जी आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इतना साथ देने के लिए अपना साथ नया शुरवाद ऐसे ही बनाए रखना आप सोच रहे होगे इस टाइम वीडियो कैसे आ गई जो हमने स्टिच कराएं सूट देखो जी कुछ तो मेरे को उधर से उधर निकालने पड़ जाते हैं उनकी वीडियो निमना पाती क्योंकि टाइम योता किसी बंदे को पार्टी में जाना यह जल्दी से जल्दी निकाल देती हूं कुछ जो मेरे पास है वह दिखा देती हूं डिजा में दुबार आएगा बाकी वह मिल जाएंगे चलो आपको दिखाती हूं स्टीचिंग आप बता दूंगे आपको इतना क्या है ठीके जी तुले दिखाए इसका दूपट्ट्ट नि देखो जी आपने देखा होगा यह वीडियो में यह जो कश्ट्मर बनवाते है न वही बनाते है देखो जी अब आप लेंध का गयते हो न यह देखो इन्होंने लेंध है ऐसे बडा दीन इसकी अच्छा लग रहे है यह गले के उपर डिजाइनिंग है इसकी यहां ट्रेंगल लेस है देखो आप सफाइध देख सकते हो यह प्रैंगल लेस एब बैक में डिजाइन देखो ऐसे बैक में भी कर दिये नोंने यह गश्राइब है यह गलावन ना है अर्ब प्लेटले सब सब मिल जाएंगे यह सारा मौत्ती का वर्क है इसके उपड़ कि सिलक की बोटम है यह यह बोटम है ठीक है 1100 पे स्टीचिंग है आपके बोटम के अंदर तो मिलाइनिंग लगी अब पूरी में कॉटन की इसमें शन्टून की इसकी 1100 1130 की स्टीचिंग अगर पूरे सूट में आपके कॉटन की लाइनिंग है उसकी 900 है ठीक है कि दुपत्ता डबल शेड के इसके साथ आप ओडर कर सकते हो दिखाती है कि कस्टमर के हैं दो बसी और उनके बने गए यह वो पीसे जो मैंने हो यह अश्चमी पर अपना डाला था बहुत जाला पसंद किया चार बा इनका भी अच्छे से बना है इनके पास पास आ गया बिलकुल यह वर्क बिलकुल पास से आ गया वर्क मेरे साइड में जगा थी यह देख लो कि यह बाजू यह बाजू है मोती है देख लोजी और यह आएगी इसकी बोटब इसमें विशन टून लाइनिंग है इस सूट के एक बात बताती हूं आपको इसके साथ कारीगर कभी तो डबल शेड का दुपत्ता दे रहे हैं एक बार ही आया चार बार श्टोक आ चुक है म मैंने स्टिच करा रखे एक बार यह है मेरे खेल से अब जो स्टोक आएगा ना उसमें भी डबल शेड बोल रहे हैं डबल शेड आएगा ठीक है जी तो इस बात का कोई आप इशू मत बनाना कि हमें सिंगल शेड आई डबल आई यह सारा एक से या रख है ऐसी दे रहा है का आई से में ठीक है जी एक यह सीच पर आया था यह सभी पीस मिल जाएं यह जो मैंने अभी तक दिखाए है न दो वह भी मिल जाएंगे और यह भी मिल जाएंगा यह कनेडा जाएंगे सूट गले के उपर तब इसके बटन ऐसे ही थे यह बाद्यू है बाद्यू के उपर इन्होंने इस डिजैनिंग अ देल बाद्यू के उपर फ्रील वाली प्लेट ब्लेट सब ही में डाल रखे हैं यह इसकी बोटम है बहुत अच्छी स्टिची हुई है सूथ की यह देख लो यह दुपट्र है इसके साथ तो डबल शेड का यह अधा यह भी मिल जाएगा अगर आपको लेना है न तो यह भी मिल जाएगा ठीक है इसका और गेज़गा फैबरी के सॉफ्ट वाला देखो इतना सॉफ्ट है आप देख सकते हो बैक भी इसकी ऐसी डबल शेड में ऐसी ठीक है जी प्योर सिल्क में बोटम आती है इनकी बोटम के निचे कोटन का इलाइनिंग और इसको इसे सेंट हुआ है एचानी होगे जो रेग्लर कस्टमर है यह सभी हमारे डिजाइन है यह रपीट टू रपीट आते किसी को दिखा देती हुमें किसी को नहीं यह दे को कि लटकन पटकन जिसको जैसा जो कुछ भी लगवाना नहीं लगवा सकता है इतना सूंदर ऐफ आइप इन लगी इसमें आ लिचे वर्क कि इसका बैक गले अ सबनाया है इन्होंने बजो पर डजाइन बस वरक था ना इनके हाँ यह डजाइन कर रख था इन्होंने देखो सफाई देख सकते हो आप 1100 में आप कुछ भी डजाइन पड़ायन कराओ कोई लटकन पड़कन जो भी कराना है ना और शेंटून इनर इस प्राइज में कोई नह करके और ना इस प्राइज में सूट मिलेंगे हम तो आपको स्टिचिंग भी बिल्कुल सस्ते में करा के दे रहे हैं और क्या कहते हैं यह सूट भी अब यह देखो यह भी पहचाल लिए होगा आपने जोर्जट के अंदर भी शेंटूनी नर ही लगा है इस पे इनोंने इस कलर पाइपीन लगाई है देख लो पाइपीना कितनी सफाई से लगाई है गले के उपर ऐसे पाइपीन बाहर की साइड निकाल दी बाज्यों के उपर भी पाइपीन सिंपल सबसा बड़ा-प्यारा पीछा यह सिलक की बोटम है इसकी यह दुपट्टा था देखो लोग बढ़ को कराने ने सब रेड़ी होते हैं सब कराते हैं वह आप सारा कुछ करा सकते हो यह देखो कितना सुंदर लग रहा है यह पीस बनने के बाद ग्रेस बड़ी गजब की आई है इसकी और भी ज्यादा ट्रेंगल लेस है साइड में देखो जी इतनी सुफाई से लगा रखे है दिख रहा है अच्छे सी इसमें भी उन्होंने वैसे ही डिजाइन कर दिया दिखो यह जो सवाले में था ना इसमें भी यही डिजाइन करी कि यह और गेंजे का सूर्ट तो है ही और गेंजा का यहां इनर नहीं है वस इस एरिये में इनर नहीं लगाएं यह डिजाइन है सिंपल भी है और अच्छी भी लगेगी चीज आपकी ठीक है इसकी यह बोटम इसका डबल शेड का दूपट्टा यह सब ही मिल जाएंगे जोर्जट वाले को छोड़ कर ठीक है जी जोर्जट वाला नह मिलेगा कहीं कोई बहन कहें कि अरेंज किरा दो तुराज भी पाउंगे अब यह देखा है इसका यह और गेंजा बेस के थे जो मैंने दिखाया दिखाए आपको यह देखो पंजब भी सूट है बिल्कुल जवर्दस्ट चीज़ें पैचवर के साइड में पाइपीन बहुत अच्छी सी यह गला इसका यह डिजाइन कर दिये नों बजू के उपर पैच ते यहां डिजाइन करती है बटन लगाती है सिंपल सा इसकी बॉटम के उपर भी वरक है यह देखो कि यह बॉटम के उपर रख था यह दुपर था ठीक है जी इसके भी स्ट्राइद पीस मिल जाएंगे आपको अगर किसी ने लेने हैं तो सिल्क बेस है इसमें विशन टूनी न लगवाया तो इसकी ग्रेस अच्छी आती है काफी अच्छी बॉटम में सभी के लगए है प्लेट ब्लेट सब में डल ले गए है यह देख लो इनमें सब में शंटूनी यह और गैंज है जी बिल्कुल सॉफ्ट वाली बिल्कुल सॉफ्ट वाली और गैंज है इसमें विट्रेंगल लेस का काम किया गया है बाजू सिंपल है इसकी क्योंकि वर्क है इसमें कोई डिजाइन नहीं किया बाजू में बैक डला आपका यह सही मिलेगा फ्लेट सभी में बैक में यह बोटम है आपकी यह दुपक्ट अच्छे जी कैसा लगा आपको यह क्लेक्शन कैसी स्टिचिंग लगी वह तो दालने वाले को पर निर्बर करते हैं कि आप कैसा कैसा बनवाना चाहते हो अगर जादा कुछ डिजाइन कराना जाते हो वह भी बन जाएंगे सभी के अंदर चलो जी आप बताना कोमेंट सेशन में और यह सभी स्टोक आपको मिल जाएगा अगर आपको यह सूठ लेने मिल जाएगे सब्सक्राइब बहुत जबरदस्त क्लेक्शन आने वाले वह वीडियो भी देखना मिलती हूं आप सबसे उस क्लेक्शन में तब तक के लिए नमस्प्राइब